हलो व्यूवर्स, वेलकम टू मैं किचन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इडली की एक डिफरिंट रेसिपी, इसमें हम इडली को और भी हेल्दी और टेस्टी बनाएंगे, तो चलिए बनाने की शुरुआत करते हैं, हम प्लेन इडली और लॉकी के इडली दोनों बनाएंगे, इसलिए मैंने दो अलग-अलग बोल्स में इडली का आदा-ादा केलो बैटर लिया है, इडली बैटर के लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिय है यहां मैंने 400 ग्राम लौकी को छोटे छोटे पीसिज में काट लिया है आप इपनी चॉइस के हिसाब से इसकी कौन्टिटी थोड़ी कम जादा कर सकते हैं अब हम इसे ग्राइंडर में डाल कर इसका पेस्ट बना लेंगे पेस्ट रेडी हो गया है इसे इदली के बैटर में मिला देंगे और साथ में एक टीस्पून सॉल्ट डालेंगे अगर आप इसे स्पाइसी बनाना चाहते हैं तो लौकी को ग्राइंड करते समय इसमें 2-3 हरी म भी डाल सकते हैं, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके लिए एक छोटा सा तड़का रेडी करेंगे एक तड़का पैन में 1 टेबल स्पून और डालेंगे और गरम हो जाने पर उसमें 1 टी स्पून सरसों के दाने डालेंगे सरसों के तड़कने पर इसमें एक टेबल स्पून चना दाल डाल देंगे और जब ये आधी रोस्ट हो जाएगी तो एक टी स्पून उड़त दाल डालेंगे दोनों दाले रोस्ट होने पर इसमें दस बारा करी पत्ता डाल देंगे और फ्लेम को बंद कर देंगे इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और लौकी के बैटर में मिला लेंगे लौकी का बैटर तयार है अब प्लेन बैटर में एक टीस्पून सॉल्ट डालेंगे और अच्छे से मेक्स कर लेंगे दोनों बैटर तयार हो गए हैं अब स्टीमर में पानी डाल कर बॉयल होने के लिए रख देंगे जब तक पानी बॉयल होगा तब तक हम इडली स्टैंड को ग्रीस कर लेंगे इसमें किसी भी रिफाइंड ओयल की एक एक ड्रॉप डालेंगे और उंगलियों से स्प्रेड कर लेंगे अब ग्रीस की वे स्टैंड में बैटर डालेंगे ये प्लेन इडली का बैटर है हम बैटर को जादा उपर तक नहीं बरेंगे वरना ये बाहर निकलेगा जब तक पानी में स्टीम नजर नहीं आएगी तब तक हम इडली स्टैंड को अंदर नहीं रखेंगे वरना इडली अच्छी नहीं बनेगी इसमें मैं लौकी इडली का बैटर डाल रही हूँ अब तक हमारा पानी भी बोयल हो गया है और इसमें स्टीम दिखाई देने लगी है अब इडली स्टैंड को स्टीमर में रख देंगे इससे बारा से पंदरा मिनट तक मेडियम फ्लेम पर पकाएंगे इससे जादा देर रखने से इडली टाइट हो जाएगी 12-13 मिनट हो गए है और इडली अच्छे से स्टीम हो गई है अब इससे बाहर निकाल लेंगे और 4-5 मिनट थंडा होने के लिए रख देंगे इडली नॉर्मल हो गई है अब एक स्पून की हल्प से इसे डी मोल्ड कर लेंगे इडली बिल्कुल सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनी है अब इडली स्टेंड को दुबारा ग्रीस करेंगे और सेम उसी तरीके से सारी इडली बना लेंगे लौकी या घिया की इडली बहुत अच्छे बनती है आप इन्हें जरूर ट्राय करें अगर आप लौकी की सबजी खाना पसंद नहीं करतें तो एक बार इस तरीके से लौकी की इडली बना कर जरूर देखें आपको पता भी नहीं चलेगा किसमें लौकी डली है और यह आप आपको बहुत पसंद आएगी थैंक्यू फॉर वाचिंग अगर आपको मेरी रेसीपी पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें